नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपके स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूं, अगर आपके पास sbi बैंक में अकाउंट है और आप चाहते हो यहां पर दूसरा बैंक में पैसे भेजना है, जैसे आईसीआईसीआई बैंक हो गया, आईडीबीआई बैंक हो गया, कोटक बैंक हो गया, किसी भी बैंक में अगर आप पैसे भेजने चाहते हो बहुत ही आसान तरीके से आप अपने इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू पैसे भेज सकते हो। मैंने यहाँ पर डिटेल्स में बताने वाला हूँ, वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखते हैं तो अभी जाकर आपको पता चलेगा। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। पहले हमें क्या करना है, गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। मोबाइल से भी कर सकते हो, लैपटॉप कंप्यूटर आपके पास जो भी है। आपको क्या करना है, पहले गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है sbi net banking, यही आपको टाइप करना है। आप यहाँ पर देख सकते हो, यही टाइप करने के बाद आपको क्या करना है, सर्च बार में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है log in to online SBI state bank of India, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके पास इसी तरीके से नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। अगर आप मोबाइल में ओपन करना चाहते हो तो आपको क्या करना है, ऊपर आपको थ्री डॉट दिखाई दे रहा है, थ्री डॉट में क्लिक करना है। नीचे आपको यहाँ पर डेस्कटॉप साइट दिखाई दे रहा है, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। लैपटॉप कंप्यूटर में जो भी चीज ओपन होगा आपके मोबाइल पर भी सेम चीजें यहाँ पर ओपन हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है कंटिन्यू टू लॉग इन, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अगर आप डायरेक्ट इस वाले पेज पर आने चाहते हो तो आपको क्या करना है, इस वाले वीडियो के नीचे मैंने इसका लिंक दे रखा हूँ, क्लिक करके डायरेक्ट आप इस पेज पर आ सकते हो। उसके बाद क्या करें, यहाँ पर दिखा रहा है यूजर नेम, तो आपको क्या करना है, sbi के इंटरनेट बैंकिंग के यूजर नेम आपको यहाँ पर फिल कर देना है। अगर आपके पास यूजर नेम नहीं है तो कैसे आप यहाँ पर प्राप्त कर सकते हो, इस वाले वीडियो जैसे खत्म होगा आपको एक वीडियो मिल जाएगा, उस वाले वीडियो को देखने के बाद आपको यहाँ पर पता चल जाएगा। उसके बाद क्या करना है, यूजर नेम फिल करने के बाद आपको यहाँ पर दिखा दे रहा है पासवर्ड, तो यहाँ पर अपने इंटरनेट बैंकिंग के पासवर्ड यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद ये जो कैप्चर दिखा दे रहा है, ये वाले कैप्चर को यहाँ पर फिल कर देना है। अगर आपको कैप्चर समझ में नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे जो कैप्चर है यहाँ पर चेंज हो रहा है। अब सारे डिटेल्स फिल करने के बाद यहाँ पर दिखा दे रहा है लॉग इन, लॉग इन के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर एक नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा जो कि आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर ओटीपी फिल कर देना है। अगर आपके पास ओटीपी नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखा दे रहा है click here to resend the OTP, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, तो आपके पास यहाँ पर ओटीपी आ जाएगा। मेरे पास यहाँ पर ऑलरेडी ओटीपी आ चुका है, मेरे को क्या करना है, यहाँ पर ओटीपी फिल कर देना है। अब ओटीपी फिल करने के बाद यहाँ पर दिखा दे रहा है सबमिट, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। आपके जो इंटरनेट बैंकिंग है यहाँ पर लॉगिन हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, अगर आपके पास टॉपअप आता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर लेटर के ऊपर क्लिक कर देना है। अगर आप यहाँ पर डिटेल्स में चेक करने चाहते हो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। उसके बाद क्या करना है, फंड ट्रांसफर के लिए यहाँ पर दिखाई दे रहा है पेमेंट ट्रांसफर, तो हमको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर दिखा दे रहा है ऐड एंड मैनेज बेनिफिशियरी, तो आपको क्या करना है, पहले इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। पहले आपको यहाँ पर बेनिफिशियरी ऐड करने पड़ेगा। बेनिफिशियरी ऐड करने के लिए आपको यहाँ पर ऐड एंड मैनेज बेनिफिशियरी इसी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है प्रोफाइल पासवर्ड, तो आपको क्या करना है, अपने प्रोफाइल पासवर्ड यहाँ पर फिल कर देना है। अगर आपके पास प्रोफाइल पासवर्ड नहीं है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर फॉरवर्ड करके यहाँ पर पासवर्ड क्रिएट कर लेना है।
अगर आपको नहीं पता इस वाले वीडियो के नीचे मैंने लिंक दे दूंगा, क्लिक करके आप डिटेल्स में चेक कर सकते हो। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है सबमिट, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है sbi बेनिफिशियरी। अगर आप sbi टू sbi पैसे भेजने चाहते हो तो आपको क्या करना है, इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। अगर आप चाहते हो sbi टू दूसरा बैंक में पैसे भेजना है, जैसे कि आईसीआईसीआई बैंक हो गया, पंजाब नेशनल बैंक हो गया, आईडीबीआई बैंक हो गया, मतलब sbi से आप दूसरा बैंक में पैसे भेजने चाहते हो तो आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है अदर बैंक बेनिफिशियरी, तो हमें क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके पास इसी तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर ध्यान से समझना है कि यहाँ कहीं मिस्टेक नहीं करना है, इस चीज का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। जिसको भी आप पैसे भेजने चाहते हो उसका नाम आपको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है बैंक अकाउंट नंबर, जिसको भी पैसे भेजने चाहते हो उसका बैंक अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर फिल कर देना है। बैंक अकाउंट नंबर फिल करने के बाद यहाँ पर दिखाई दे रहा है कॉन्फर्म बैंक अकाउंट नंबर, तो हमें क्या करना है, यहाँ पर जो भी बैंक अकाउंट नंबर फिल किया सेम बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पर भी फिल कर देना है। बैंक अकाउंट नंबर फिल करने के बाद यहाँ पर दिखाई दे रहा है एड्रेस, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर प्रॉपर बैंक के एड्रेस यहाँ पर फिल करना है। कोई गलत एड्रेस आपको यहाँ पर फिल नहीं करना है, कोई भी एड्रेस आप यहाँ पर फिल कर सकते हो। ऐसे नहीं है मुंबई वाले ब्रांच में पैसे भेज रहे हो, दिल्ली वाले एड्रेस आपको फिल करना है, इतना आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। कुछ भी एड्रेस यहाँ पर फिल कर सकते हो, बिल्कुल अलग यहाँ पर स्टेट का एड्रेस आपको यहाँ पर फिल नहीं करना है। तो मैंने यहाँ पर पहले एड्रेस फिल कर लेता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हो इसी तरीके से आपको शॉर्ट एड्रेस फिल कर देना है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर आपको एक लिमिट सेट करना है। 10 लाख तक आप यहाँ पर लिमिट सेट कर सकते हो, मतलब जिसको भी आप पैसे भेजने चाहते हो, जिसका भी आपने यहाँ पर डिटेल्स फिल किया, कितना तक आप यहाँ पर पैसे भेजने चाहते हो। ये नहीं है आपको इतना ही पैसे भेजना है, आपको यहाँ पर एक लिमिट सेट करना है, उससे ऊपर आप पैसे नहीं भेज सकते हो। सपोज मान लीजिए यहाँ पर आपने 5 लाख फिल कर दिया, तो आपको क्या करना है, जब भी आप पैसे ट्रांसफर करने के लिए जाओगे आप 5 लाख से ऊपर यहाँ पर आप ट्रांसफर नहीं कर सकते हो। बस आपको यहाँ पर एक लिमिट सेट करना है, ऐसे नहीं है आपको 5 लाख ही भेजना है। बात को थोड़ा सा ध्यान से समझना है। यहाँ पर आप 1 लाख भी फिल कर सकते हो, 2 लाख, 4 लाख, 5 लाख, कुछ भी आप यहाँ पर फिल कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, इससे ज्यादा आप यहाँ पर पैसे नहीं भेज सकते हो, इस चीज को आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। मैंने यहाँ पर 5 लाख फिल कर दिया। उसके बाद क्या करना है, नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर बोला जा रहा है अगर आपके पास आईएफएससी कोड है तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अगर आपके पास आईएफएससी कोड ही नहीं है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर लोकेशन के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको पहले क्या करना है, बैंक के नाम आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है, उसके बाद स्टेट के नाम यहाँ पर सिलेक्ट करना है, उसके बाद ब्रांच नेम आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। मेरे पास यहाँ पर आईएफएससी कोड है, जिस बैंक अकाउंट में पैसे भेजना है उसका आईएफएससी कोड मेरे पास है, इसी वजह से मैंने इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद क्या करना है, मैंने यहाँ पर आईएफएससी कोड फिल कर देता हूँ। अब आईएफएससी कोड फिल करने के बाद आपको क्या करना है, ये जो छोटा सा बॉक्स दिखाई दे रहा है इसी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद क्या करना है, नीचे की तरफ आना है, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है सबमिट, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे की तरफ आना है, अगर आप डिटेल्स में चेक करने चाहते हो यहाँ पर आप एक बार चेक कर सकते हो। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है कन्फर्म, कन्फर्म के ऊपर क्लिक कर देना है। कन्फर्म के ऊपर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पर सक्सेसफुल हो जाएगा। बेनिफिशियरी अकाउंट नंबर यहाँ पर दिखाई देगा, बैंक के नाम यहाँ पर दिखाई देगा, ब्रांच के नाम आपको यहाँ पर दिखाई देगा। उसके बाद अपने आईएफएससी कोड यहाँ पर दिखाई देगा। उसके बाद आपको क्या करना है, ऐड करने के बाद यहाँ पर आपको अप्रूव भी कराने पड़ता है। अप्रूव करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है अप्रूव नाउ, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है प्रोफाइल पासवर्ड, तो आपको क्या करना है, अपने प्रोफाइल पासवर्ड यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर दिखाई दे रहा है सबमिट, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है अप्रूव बेनिफिशियरी, तो हमें क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर अपने आप नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, अपने एटीएम कार्ड के डिटेल्स देके यहाँ पर आप अप्रूव करने चाहते हो या अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी के थ्रू आप यहाँ पर अप्रूव करने चाहते हो, दो ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे वाले में क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट पेज अपने आप ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद क्या करना है, जो छोटा सा बॉक्स दिखाई दे रहा है इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर ओटीपी फिल कर देना है। अगर आपके पास ओटीपी नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर click here to resend the OTP, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। दो बार आप यहाँ पर ओटीपी मंगवा सकते हो। मेरे पास ओटीपी आ चुका है, मैंने यहाँ पर ओटीपी फिल कर लेता हूँ। अब ओटीपी फिल करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखा दे रहा है अप्रूव, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पर अप्रूव हो चुका है। यहाँ पर आप तुरंत फंड ट्रांसफर नहीं कर सकते हो, यहाँ पर चार घंटा टाइम लगता है या आधा घंटा बाद भी यहाँ पर आप ट्राई कर सकते हो। आधा घंटा बाद भी कई बार यहाँ पर अप्रूव हो जाता है, लेकिन आपको ध्यान रखना है तीन चार घंटा तक आपको यहाँ पर वेट कर लेना है। अब यहाँ पर पैसे भेजने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर मैं पहले से ऐड करके रखा हूँ दूसरा अकाउंट, तो मैंने यहाँ पर उस अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करके आपको दिखा देता हूँ। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर दिखा दे रहा है पेमेंट एंड ट्रांसफर, इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है अदर्स बैंक ट्रांसफर, तो हमें क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद क्या करना है, अगर आप आईएमपीएस करने चाहते हो इसके ऊपर क्लिक करना है, अगर आप आरटीजीएस करने चाहते हो इसके ऊपर क्लिक करना है, अगर आप एनईएफटी करने चाहते हो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। लेकिन आपको ध्यान रखना है, अगर आप आईएमपीएस के ऊपर क्लिक करते हो तुरंत दूसरे बैंक में पैसे पहुंच जाएगा। अगर आप आरटीजीएस करने चाहते हो तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कम से कम यहाँ पर दो लाख अमाउंट आपको यहाँ पर ट्रांसफर करना है, तो यहाँ पर दो घंटे टाइम लगता है आरटीजीएस होने में। लेकिन आपको ध्यान रखना है अगर आपके अमाउंट दो लाख के ऊपर है तो आपको यहाँ पर आरटीजीएस चूज करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखा दे रहे हैं एनईएफटी, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है एक रुपया से यहाँ पर आप दस लाख तक ट्रांसफर कर सकते हो। आपके लिमिट जितना है आपके बैंक अकाउंट में वो आप यहाँ पर ट्रांसफर कर सकते हो। लेकिन आपको ध्यान रखना है यहाँ पर चौबीस घंटे तक यहाँ पर टाइम लग सकता है। यहाँ पर बहुत बार एक दो घंटे में पैसे पहुंच जाता है या चार पांच घंटे में पैसे पहुंच जाता है, लेकिन इसका जो टाइमिंग है चौबीस घंटे का। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर तुरंत पैसे भेजना है, तो हमें क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है आईएमपीएस के ऊपर। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर दिखा दे रहा है प्रोसेस, प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, पर्सन टू अकाउंट, तो क्या करना है, ये जो बॉक्स दिखाई दे रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर प्रोसीड दिखाई दे रहा है, प्रोसीड में क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो जितना भी आपने बैंक अकाउंट यहाँ पर ऐड करके रखे हो वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अब पैसे भेजने के लिए क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है अमाउंट, जितना भी आप अमाउंट भेजने चाहते हो उतना अमाउंट आपको यहाँ पर फिल करना है।
उसके बाद यहाँ पर पर्पस दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर अपने हिसाब से आपको यहाँ पर चूज करना है। मैंने यहाँ पर अदर्स के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद क्या करना है, जिसको भी आप पैसे भेजने चाहते हो उसका निक नेम आपको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद क्या करना है, इस वाले बॉक्स के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अगर आपके पास यहाँ पर क्लिक नहीं है तो आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर पे नाउ के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर आपको क्लिक नहीं करना है, पे नाउ के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद ये जो छोटा सा बॉक्स दिखाई दे रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर सबमिट दिखाई दे रहा है, सबमिट में क्लिक करना है। अगर आप डिटेल्स में चेक करना चाहते हो यहाँ पर एक बार चेक कर सकते हो। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है कॉन्फर्म, कॉन्फर्म के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी है, आपको क्या करना है, यहाँ पर ओटीपी फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर कॉन्फर्म दिखाई दे रहा है, कॉन्फर्म के ऊपर क्लिक करना है। आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पर ट्रांजेक्शन सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पर अपने रेफरेंस नंबर मिल जाएगा, यहाँ पर अपने बैंक अकाउंट नंबर दिखाई देगा। और भी चेक करने चाहते हो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। इसी तरीके से अगर आप एनईएफटी करने चाहते हो यहाँ पर आप एनईएफटी कर सकते हो। अगर आप आरटीजीएस करने चाहते हो यहाँ से आप इसी तरीके से आरटीजीएस भी कर सकते हो बहुत ही आसान तरीके से। दोस्तों ये था छोटा जानकारी। जानकारी को अगर आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, जैसे मैं नेक्स्ट वीडियो डालूंगा आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। Thank you दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।